Hello everyone, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल Aim Railway में। आज हमारी क्वेश्चन आंसर की क्लास नंबर 6 है। एक्चुअली मेरी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है, इसलिए हिस्ट्री की क्लास नंबर 3 अपलोड नहीं कर पाई मैं, सॉरी फॉर दैट। मंडे से हम लोग कंटिन्यू कर लेंगे हिस्ट्री। क्वेश्चन आंसर की क्लासेस के लिए ज़्यादा वक्त नहीं लगता, 10-15 मिनट में मैं 10 क्वेश्चन जो है अच्छे से डिस्कस कर लेती हूँ। तो फ्राइडे, आज फ्राइडे, सैटरडे, संडे 3 दिन भी क्वेश्चन आंसर की क्लास चलेगी। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, जनरल नॉलेज के लिए हमने बहुत बेहतरीन ई बुक बना रखी है, जिसमें हमने history, geography, polity and GK 2020 बहुत ही बढ़िया तरीके से डिजाइन कर रखा है। आपने अभी तक ये ई बुक नहीं खरीदी है तो खरीद लेना, मात्र 150 रुपीज़ में ई बुक है। इसमें अगर आप 50 रुपीज़ एक्स्ट्रा ऐड करोगे तो आपको इथिक्स का भी पीडीएफ मिल जाएगा। तो 16 आंध्र प्रदेश का पेपर है। चलिए फिर हम डिस्कस करते हैं। आंध्र प्रदेश का 2016 का पेपर है। Sorry for the disturbance. Question number 1 is सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा वाज रिटन बाय, किसने लिखा है? तो ये लिखा है मोहम्मद इकबाल जी ने। किसने लिखा है? मोहम्मद इकबाल जी ने, ये याद कर लेना बच्चों। Next, which of which of the following is responsible for the preparation of union budget to the parliament? तो हमारा जो यूनियन बजट आता है हर साल फरवरी मंथ में, तो उसके लिए कौन सा डिपार्टमेंट रिस्पॉन्सिबल होता है? तो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स, जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंडर आता है, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स, याद कर लेना बच्चों। Iodine is a part of thyroid hormone and is essential for the prevention of. Iodine के कमी से क्या होता है? गॉइटर के जैसे प्रॉब्लम हो जाता है, मतलब उसे हम मराठी में घेंगा कहते हैं। तो इसका राइट आंसर है गॉइटर प्रिवेंट करने के लिए आयोडीन की जरूरत होती है। Next, who administers the oath of office to the president of India? ठीक है, तो कुछ इस तरह से याद रखो, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया दोनों एक दूसरे के फ्रेंड है। ठीक है, तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को शपथ दिलाते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को शपथ दिलाते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। समझ में आया? राष्ट्रपति को जो है सीजीआई शपथ दिलाते हैं और सीजीआई को राष्ट्रपति शपथ दिलाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या बनेगा? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है प्रेसिडेंट को शपथ दिलाते हैं और वाइस प्रेसिडेंट को कौन शपथ दिलाते हैं? तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। ठीक है बच्चों, question number 5, which of the following is the brightest star? तो ब्राइटेस्ट स्टार पूछा गया है तो वो है साइरस। स्पेस से जो है बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, तो स्पेस से जितना भी डेटा आपको मिलता है, जैसे कि अभी ये ब्राइटेस्ट स्टार, तो वो आपको नोट डाउन कर लेना आपके नोटबुक पे। ठीक है, तो वो कौन सा है? साइरस। नेक्स्ट, कतर की करेंसी पूछा गया है। ठीक है, तो कैपिटल करेंसी एंड uh, क्या कंट्री कैपिटल करेंसी, ये तो आपको याद ही करना है ट्रिपल सी करके। ठीक है, ट्रिपल सी फॉर्मूला के रिलेटेड, तो उस तरह से याद करना है। तो कतर की जो uh, क्या कहते हैं करेंसी वो है रियाल।
ठीक है, रियाल ये याद रखना। एक बार एक एग्जाम में क्वेश्चन आया था रूपी, सिर्फ रूपी, हाँ, ऐसे नहीं कि रूपीज वगैरह कुछ, रूपी ये ऐसे नहीं, अपना रुपया नहीं, सिर्फ रूपी जो है वो कितने देशों की करेंसी है। जैसे पाकिस्तानी रुपया, इंडियन रूपी, श्रीलंकन रूपी, नेपाल की रूपी, इंडोनेशियन रूपी, इस तरह से। तो ऐसा क्वेश्चन बना था, तो ये एक बार आप रीचेक कर लेना कि कितने देशों की करेंसी जिसका प्रोनाउंसिएशन रूपी होता है, ठीक है। Next, DPSP, Directive Principle of State Policy in Indian Constitution were borrowed from which of the following countries? तो डीपीएसपी कहाँ से हमने बोरो कर रखा है? ये हमने बोरो कर रखा है आयरलैंड से। जब हमने संविधान बनाया था तो कुछ कुछ चीज़ें हमें अलग-अलग देशों से बोरो करनी पड़ी, अलग-अलग देशों के संविधान से, क्योंकि हमें सब कुछ आइडिया नहीं होता है, ठीक है। तो आयरलैंड से हमने डीपीएसपी बोरो किया। डीपीएसपी क्या बताता है कि अगली पीढ़ी, ठीक है, मतलब हम लोग अगर कोई पॉलिसी बनाना चाहते हैं तो हमारे डायरेक्टिव प्रिंसिपल क्या होने चाहिए उस पॉलिसी से रिलेटेड, ठीक है। उससे इकोनॉमिक और सोशल जो है वेलफेयर होना चाहिए कॉमन वेल बीइंग का, ठीक है। और एक मैं बात बताना चाहूंगी, अगर मैं लेक्चर्स नहीं ले रही हूँ तो आप लोग मेरे प्रीवियस लेक्चर्स, जैसे कि मेरा पॉलिटी टोटली कंप्लीटेड है, बायोलॉजी है, तो आप लोग वो भी कंप्लीट कर सकते हो। One of my student, I think his name Shubham Pise, उन्होंने टोटल पॉलिटी कंप्लीट कर रखा है और मुझे बहुत अच्छा लगा जब वो आंसर भी देते हैं, तो उन्होंने अपने टाइम का जो है बहुत अच्छे से सदुपयोग कर रखा है। तो आप भी उसी तरह से करना, पॉलिटी सेम उसी तरह से मैं पढ़ाऊंगी, तो आप वो पॉलिटी के 14 लेक्चर्स है कंप्लीट कर लेना, ठीक है बच्चों। Next, the practice of untouchability is prohibited by the, तो अनटचेबिलिटी जो है वो आर्टिकल 17 के अंडर आता है, जिसे हम प्रोहिबिट करते हैं। क्या करते हैं हम? उसका निषेध करते हैं। Next, flying Sikh of India किसे कहा जाता है? तो ये मिल्खा सिंह को कहा जाता है, flying Sikh of India. Dash is the second largest brackish water lake और लगून इन इंडिया। अब ब्रैकिश का मतलब क्या होता है? सॉल्टिएस्ट। तो इंडिया की सॉल्टिएस्ट लेक है हमारी चिल्का लेक जो उड़ीसा में है, लेकिन इन्होंने पूछा है सेकंड लार्जेस्ट, तो इसका राइट आंसर है पुलिकत लेक। पुलिकत लेक तमिलनाडु, तमिलनाडु आंध्रा के बॉर्डर पे है काइंड ऑफ। तो पुलिकत लेक जो है वो सेकंड सॉल्टिएस्ट लेक है, ठीक है। लेक और लगून में मैंने डिफरेंस बता रखा है मेरे ज्योग्राफी के क्लास में। ज्योग्राफी टोटली कंप्लीट है, पॉलिटी कंप्लीट है, दो, दो आपके सब्जेक्ट्स कंप्लीट हो जाएंगे अगर आप इस तरह से कंप्लीट करोगे, और हिस्ट्री तो साथ ही साथ चल रहा है, ठीक है। Thank you so much for watching. Please subscribe my channel, share this video, like this video and please keep revising. Thank you.